अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम इस चैप्टर का विंड स्टॉर्म्स एंड साइक्लोन्स जो कि सेवन्थ क्लास साइंस से है, इसका जो आखिरी टॉपिक है वो लेने जा रहे हैं। तो इस टॉपिक के साथ ही हमारा ये चैप्टर जो है आज इंशाअल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का जो ये टॉपिक है that is tornado, या हम इसे तूफ़ान भी कह सकते हैं उर्दू में। तो Tornado क्या है, इसकी डेफिनेशन के मुताबिक ये एक वेदर कंडीशन है, यानी मौसम में एक ऐसी कंडीशन होती है, एक ऐसी सिचुएशन होती है जब एक क्लाउड जो है उसका एक डार्क फनल शेप बनता है और वो नीचे ज़मीन तक पहुंच जाता है। जैसे कि आप इस फिगर में देख सकते हैं, ये फनल शेप बनता है, ऊपर से ये इसका चौड़ा होता है और नीचे ज़मीन की तरफ से पॉइंटेड होता है और इसमें बड़ी तेज़ी से हवा जो है वो गोल गोल घूमती है, बड़ी तेज़ रफ्तारी से ये ग्राउंड की तरफ पहुंचता है। तो इस Tornado का जो है the diameter of a tornado can range from one metre to several kilometres. तो इसका डायमीटर जो है वो चंद मीटर से कई किलोमीटर तक हो सकता है। और ये टॉर्नेडोज जो है they can be formed within cyclones as well. जो साइक्लोन की सिचुएशन होती है उनमें भी ये टॉर्नेडोज फॉर्मेशन हो सकती है। इस Tornado के दौरान जो है हवा जो है इस एरिया में वो बड़ी तेज़ी से चलती है, उसकी स्पीड जो है तकरीबन 300 किलोमीटर पर आवर यानी फ़ी घंटा 300 किलोमीटर फ़ी घंटा हो सकती है या होती है। और इसका ये फनल शेप जो है, जो ऊपर से इसका मुंह खुलासा होता है और नीचे पॉइंटेड होता है ग्राउंड की तरफ से, it sucks up everything that comes near it at the base. इसकी बेस के नज़दीक ग्राउंड पे जितनी भी चीज़ें इसके करीब होती है ये उनको सकअप करता है, उनको लपेट लेता है अपने अंदर, because of low atmospheric pressure exerted by the winds, क्योंकि वहाँ पर जो है उनके उसके अंदर लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है तो उनको सब चीज़ों को जो ग्राउंड पे उसके बेस के करीब होती है उनको अपनी तरफ खींचता है। उसके बाद क्या होता है, जब उसे उसके अंदर चीज़ें चली जाती है तो जो सर्कल में जो हवा घूमती है ऊपर की तरफ, it then throws the things upwards. तो ये सारी चीज़ों को ऊपर हवा में कई आ, मीटर ऊंचाई तक उछालता है और इस तरह से उन चीज़ों में तबाही मचा सकता है, या उस जगह पर जहाँ पर ये Tornado फॉर्मेशन होगी इर्द गिर्द बहुत बड़ी तादाद में तबाही, बहुत बड़े पैमाने पर तबाही मचा सकता है या तबाही मचाता है।
तो ऐसी सिचुएशन में अगर Tornado प्रोन रीजन में आप हैं तो आप ऐसे आप अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करें? तो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको जो पहले एहतियात है वो ये करनी है कि आप जिस शेल्टर में हैं या आप जहाँ शेल्टर लेना चाहिए, कोशिश करें कि वो एक अंडरग्राउंड रूम हो जिसमें कोई खिड़की दरवाजे बिल्कुल ना हो ज़मीन के नीचे, ताकि Tornado जो है जब इसकी फॉर्मेशन होगी तो वो जो है सरफेस के ऊपर से होगी और नीचे ग्राउंड में इसका इम्पैक्ट उतना नहीं होगा। और अगर आप कमरे में हैं या अपने घर में हैं तो खिड़की दरवाज़े बंद करें और ऐसी जगह पर छुपें किसी कोने में या किसी टेबल, बड़े टेबल के नीचे या बेंच के नीचे और उसको थामें और कोशिश करें कि अपने नीज़ पे झुक जाएं और अपने सर और गर्दन को अपने आर्म्स से, अपने बाजू से कवर करें, प्रोटेक्ट करने की कोशिश करें। तो लास्ट पे एक टर्म आती है इस लेसन में, तो ये है एनिमोमीटर। तो एनिमोमीटर जो है ये एक डिवाइस है जिसे विंड की स्पीड यानी जो ये आंधी की रफ्तार है और इसकी डायरेक्शन, इसकी सिमत क्या है, उसे मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये कॉमन डिवाइस है हर एक वेदर स्टेशन के लिए, जहाँ पर भी वेदर स्टेशन होगा जो ये प्रिडिक्शन के लिए होगा या इसको स्टडी करने के लिए होगा वेदर को, तो वहाँ पर ये कॉमन इंस्ट्रूमेंट लगा रहता है। और ये एनिमोमीटर जो है ये एक टर्म है फ्रॉम ग्रीक वर्ड एनिमोस। तो एनिमोस का मतलब है विंड, तो इसे यूज़ किया जाता है विंड की स्पीड डिस्क्राइब करने के लिए मीटियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में, या जिसे हम महकमे मौसमियात भी कहते हैं, या मीटियोलॉजी में जिसमें हम इल्मी मौसमियात, जिसे हम इल्मी मौसमियात कहते हैं, तो उसमें इसको विंड की डायरेक्शन और स्पीड के लिए स्टडी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके साथ ही जो हमारा ये आज का टॉपिक भी ख़त्म होता है और ये चैप्टर भी ख़त्म होता है। इंशाअल्लाह नई वीडियो में आपके साथ एक नए चैप्टर के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह आपको सलामत रखे। खुदा हाफिज़।